नमस्कार आप देख रहे हैं मेरे साथ न्यूस दिनर टूड़े आए देखते हैं आज की ये खास रिपोर्ट अंदे के एक दुर्भाज पूर्ण हथा कल रात हुआ अजिए सेरपूर गाओं के निवासी थे और एक ही परिवारी जन थे और वो साधी समारों में संबलित होने के लिए अलेगर में पेसावा जा रहे थे जो रात में जो उनकी गाड़ी इको गाड़ी थी जो नहर में गिर गए इसमें तीन वाड़ी हमें रात मिल गई थी उसको उसका पीम कराया जा चुका है उनसे लिए दो लोग सखुसल बच गय थे ठीक है वो और बाकी तीन की तलास जारी है इस डियारफ की दीमिस्थानी गो किसार मौत हुई है यह थाना जहांगीरपूर्ट छेतर में कपना नहर है आज देर रात तरी बरसाद भी काफी तेज हो रही थी और तब यह सूचना प्राप्त हुई कि जो इको गाड़ी है वो नहर में गिर गई है यहां नहर के ठीक वगल में एक प्रांगंड बना हुए मंदर का जिसमें की फ्लड पीएची हमारी रुकिवी थी उन्होंने आवाद सुनते ही तदकाल रियाक्ट किया और उस समय पांच लोगों को उनके द्वारा वहां से निकाला गया वहान में कुल आठ लोगों उना बताया जा रहा है पांच लोगों को इनके द्वारा निका बताया गया है और शेश तीन लोग अभी नहीं मिले हैं उनके रिस्क्यू के लिए यहां ऑपरेशन चल रहा है SDRF और NDRF दोनों को रेक्विजिशन कर लिया गया है और जो हमारे स्थानिये गोता कोर हैं उनको भी बुलाए गया और यहां के स्थानिये जनता के विसे योग ले करके खोज कराई जा रही है इसके साथ ही साथ जो मृतक है उनके बॉड़ी को को स्माटर में तो भेज दिया गया और अगरे मिदे कारवाई इसमें कर रहा है यह थाना कोड़ छेत्र के रहने वाले हैं यह सभी और यह लोग यहां से अलीगड़ जा रहे थे करक्रम में तो यह नमा भाई आपका राहुल यह बताए कि यह लोग जो खतम हुए हैं कोन लोग हैं कितने लोगों की मौत हुए हैं क्या पूरी अगटन होई मेरे बहन भाई थे एक चाचा थे रिष्टे कॉंटेक्ट में रिस्पधारी में थे वो साधी में जा रहे थे गाड़ी ला मेरे पापा के मामा के लड़ी की साधी थी झाल